zerodha me multiple chart use करना बहुत ज्यादा इजी है। देखो सबसे पहले तो मैं आपसे यह बात कंफर्म कर देना चाहता हूं कि यदि आप zerodha एप्लीकेशन में multiple chart use करना चाहते हो तो आप उसमें नहीं ओपन कर सकते हो। देखो आपको मैं दिखा दूं, ये मेरा स्क्रीन आप देख रहे हो, तो यहां पर देखोगे ना, वैसे मैं आपको बता दूं ये जो मैं यूज कर रहा हूं ये लैपटॉप नहीं है, ये मैं पैड यूज कर रहा हूं, रेडमी का पैड है, जिसकी अनबॉक्सिंग की वीडियो मैंने अपलोड कर दिया दूसरे चैनल पर, तो उस वीडियो का लिंक जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, आप वहां से जाकर चेक कर सकते हो। ये मैं zerodha एप्लीकेशन को फ्लोटिंग विंडो में ओपन कर लेता हूं। ओपन करने के बाद मैं यहां पर जैसे ही निफ्टी फिफ्टी को ओपन करता हूं, फिर व्यू चार्ट के ऑप्शन पर क्लिक करता हूं। तो यहां पर क्लिक करने के बाद में एक मिनट आप यहां पर देखोगे, एक बार स्क्रीन को मैं यहां पर बड़ा कर देता हूं ना। अब स्क्रीन को बड़ा करने के बाद में आप देखोगे यहां पर भाई कोई भी ऑप्शन ही नहीं शो कर रहा है। एक मिनट भाई, यहां पर देखिए ये आ, हमारा कोई भी ऑप्शन ही नहीं शो कर रहा है यहां पर कि इसको हम multiple chart में यूज कर सकते हैं। यहां कुछ भी ऑप्शन नहीं शो कर रहा है। यदि या, यहां पर ना एक रेक्टेंगल का बॉक्स शो होता तो यहां पर हम कर सकते हैं, लेकिन वही रेक्टेंगल का बॉक्स नहीं शो कर रहा है। तो हमें इसको ओपन करने के लिए क्या करना पड़ेगा, इसकी वेबसाइट पर विजिट करना पड़ेगा। चलिए इसको मैं बैक कर देता हूं। बैक करने के बाद में यहां पर गूगल क्रोम ब्राउजर को ओपन करना है, आपको यहां पर सर्च करना है zerodha kite. Zerodha kite search करने के बाद में यहां पर पहले ही एक वेबसाइट ओपन होगी, तो आपको यहां पर क्लिक करना पड़ेगा। फिर इसके बाद में आपको यहां पर यूजर आईडी पासवर्ड मांगा जाएगा, तो अब आपको यहां पर अपना यूजर आईडी पासवर्ड जो है यहां पर एंटर कर देना है। एंटर करने के बाद में अब आपका एक ऐप कोड मांगा जाएगा। अब देखो ऐप कोड आपको कहां से मिलेगा, एक बात मैं आपको बता दूं, यदि आप अपने मोबाइल में यदि zerodha एप्लीकेशन को डाउनलोड किए रहेंगे तभी आप वेबसाइट पर ओपन कर पाएंगे, नहीं तो नहीं ओपन कर पाएंगे। आप अपने zerodha एप्लीकेशन को अब यहां लॉगिन करने के बाद में zerodha एप्लीकेशन को ओपन करोगे तो ओपन करने के बाद में यहां पर कुछ ऐसा ऐप कोड होगा, जैसा कि आप यहां पर देख सकते हो सात सौ सैंतालीस, जैसा कि यहां पर छह डिजिट का मेरा ऐप कोड शो हो रहा है। तो अब मुझे यही ऐप कोड जो यहां पर शो हो रहा है ना, वही ऐप कोड हमें यहां पर एंटर करना पड़ेगा। जैसे कि मेरा नाइन सेवन हमारा क्या शो रहा है यहां पर नाइन सेवन एट शो रहा है, तो मैं चलिए यहां पर nine seven eight seven sorry भाई सेवन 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 नाइन जो है हमें यहां पर एंटर कर देना पड़ेगा, जो मेरा यहां पर शो हो रहा था। अब एंटर करने के बाद में अब हमें क्या करना पड़ेगा यहां पर से, तो अब हमारा इस एप्लीकेशन काम खत्म हो गया। चलिए यहां पर से हम बैक कर देते हैं। अब हमें ना देखो यहां पर multiple chart use करने के लिए यहां पर से आप सर्च भी कर सकते हो, जैसे कि निफ्टी फिफ्टी यहां पर मेरा शो हो रहा है। तो अब मुझे यहां पर ये वाला ऑप्शन देख रहे हो जो चार्ट का, यहां पर हमें क्लिक करना है। यहां पर क्लिक करने के बाद में अब मुझे यहां पर कुछ ऐसा ऑप्शन होने लगेगा। अब उसके बाद में हमें यहां पर स्क्रॉल करना है। तो एक मिनट भाई, मेरा नहीं स्क्रॉल हो रहा है, तो मैं यहां पर हैंड से जो है स्क्रॉल कर देता हूं। हैंड से स्क्रॉल करने के बाद में आपको यहां पर एक ऑप्शन होगा, यहां पर देखेंगे कुछ इस टाइप में, तो इस पर हमें क्लिक करना पड़ेगा ताकि मेरा फुल स्क्रीन में जो है शो होने लगे। तो अब यहां पर फुल स्क्रीन में शो रहा है, तो अब आप देखोगे हमारा चार्ट जो है कुछ इस टाइप में ओपन हो गया है। वैसे ये ट्रेडिंग व्यू का ओपन हुआ है। अगर आप में चार्ट I Q का ऑप्शन ओपन होता है तो आपको यहां पर ट्रेडिंग व्यू सेलेक्ट करना पड़ेगा, वैसे ट्रेडिंग व्यू ही आपका ओपन होगा। तो उसके बाद में यहां पर देखिए जो रेक्टेंगल बॉक्स की मैं बात कर रहा था, तो यहां पर यही बॉक्स है, ये वाला। यहां पर इस बॉक्स पर क्लिक करना है। बॉक्स पर क्लिक करने के बाद में अब आपको यहां पर से चूज करना है कि भाई आप कितना मल्टीपल चार्ट यूज करना चाहते हो, दो चार्ट यूज करना चाहते हो कि यहां पर तीन चार्ट कि चार चार्ट, यहां पर छह चार्ट यूज करना चाहते हो कि आठ चार्ट। जैसा कि मैं यहां पर दो चार्ट यूज करना चाहता हूं तो यहां दो चार्ट के ऑप्शन पर क्लिक कर दूंगा। क्लिक करने के बाद में आप देखेंगे मेरे स्क्रीन पर दो चार्ट जो है ओपन हो गया है। एक में देखेंगे यहां निफ्टी फिफ्टी का ओपन हुआ है, दूसरे में भी निफ्टी फिफ्टी का ओपन हुआ है। अगर मान लीजिए पहले वाले में निफ्टी फिफ्टी ओपन ही रहने देना चाहते हो और दूसरे वाले में आप निफ्टी बैंक का ओपन करना चाहते हो तो आप यहां पर इसको भी इजीली तरीके से कर सकते हो। आपको यहां पर जैसे कि दूसरे वाले में हमें निफ्टी बैंक जो है ओपन करना है तो यहां पर चार्ट के ऑप्शन पर क्लिक करके इस वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है। फिर यहां पर हमें निफ्टी बैंक जो है सर्च कर लेना पड़ेगा। चलिए यहां पर निफ्टी बैंक जो है मैं सर्च कर लेता हूं। अब यहां पर निफ्टी बैंक सर्च करने के बाद में यहां पर आप देखोगे तो एक निफ्टी बैंक का ऑप्शन ओपन हो गया। तो यहां पर देखोगे निफ्टी बैंक जैसे ही ओपन हुआ तो अब मेरा यहां पर एक इसमें देखोगे निफ्टी बैंक ओपन हुआ है और इसमें देखोगे निफ्टी फिफ्टी ओपन हुआ है। अगर टाइम फ्रेम का चेंज करना चाहते हो तो पर्टिकुलर जिस चार्ट का टाइम फ्रेम चेंज करना चाहते हो उस चार्ट को यहां पर क्लिक करना है। फिर उसके बाद में यहां पर से आपको अपना चार्ट जो है सेलेक्ट कर लेना पड़ेगा। यदि दूसरे का भी करना चाहते हो, यदि मान लीजिए निफ्टी फिफ्टी का पांच मिनट का करना चाहते हो तो यहां पर देखिए ये निफ्टी फिफ्टी का चार्ट है, यहां पर पांच मिनट हमने किया है। अगर निफ्टी बैंक का करना चाहते हो तो निफ्टी बैंक के चार्ट के ऑप्शन पर क्लिक करना पड़ेगा। फिर यहां पर से आपको यहां टाइम फ्रेम जो है सेलेक्ट करना पड़ेगा। यदि आप इसका पंद्रह मिनट करना चाहते हो तो पंद्रह मिनट कर सकते हो। अब अगर मान लीजिए यहां पर चार चार्ट ओपन करना चाहते हो तो चार चार्ट को भी ओपन कर सकते हो। तो यहां पर आपको क्लिक करना पड़ेगा। क्लिक करने के बाद में अब आपको यहां पर चार चार्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक करना पड़ेगा। जैसे इस पर क्लिक करोगे तो आप देखोगे आपकी स्क्रीन पर चार चार्ट ओपन हो गया है। अब यहां पर चार चार्ट ओपन हो गया है तो अगर मान लीजिए जिस भी, जैसे पहले में हमारा यहां पर देखोगे निफ्टी फिफ्टी शो रहा है, यहां पर हमारा देखोगे निफ्टी बैंक शो रहा है, अब यहां पर देखोगे फिर से यहां निफ्टी बैंक शो रहा है। अगर मान लीजिए हम इसको चेंज करना चाहते हैं तो चेंज करने का बहुत ही आसान तरीका है। आपको क्या करना पड़ेगा, जिस भी चार्ट में, मतलब जिस भी नंबर के चार्ट में, जैसा कि एक दो तीन चार हो गया, अगर मान लीजिए तीसरे वाले नंबर के चार्ट में आप यहां पर चेंज करना चाहते हो तो आपको तीसरे चार्ट को सिलेक्ट करना, फिर यहां पर ऑप्शन पर आना है। जैसे कि यहां पर आप टाटा मोटर्स का लगाना चाहते हो तो आपको टाटा मोटर्स जो है यहां पर से सेलेक्ट कर सर्च कर लेना पड़ेगा। जैसे कि देखिए मैं यहाँ पर टाटा मोटर्स जो है सर्च कर लिया तो यहाँ पर टाटा मोटर्स का लग गया। और अगर मान लीजिए चौथे वाले मैं यहाँ पर जो है लगाना चाहता हूँ रिलायंस का, तो मैं यहाँ पर रिलायंस भी लगा सकता हूँ, जो कोई कुछ इस टाइप में है, मैंने आपको दिखा दिया है। अब देखिए यहाँ पर रिलायंस का लग गया है, यहाँ पर कुछ इस टाइप में लग गया है। और फिर से अगर आप फिर से इसमें कुछ एडिटिंग करना चाहते हो, मतलब कि दो चार्ट यूज करना चाहते हो, आप दो चार्ट भी यूज कर सकते हो। अब देखो बात यह आती है कि मान लीजिए हम दो चार्ट को यूज कर रहे हैं, अगर मुझे एक ही चार्ट को अगर फुल स्क्रीन पर देखना है तो मैं क्या करूंगा। देखो फुल स्क्रीन पर देखने के लिए आपको क्या करना है, जैसे कि ये मेरा पहला चार्ट है निफ्टी फिफ्टी का और ये हमारा टाटा मोटर्स का है। तो जैसे कि निफ्टी फिफ्टी को हमें फुल चार्ट पर ओपन करना है तो पहले तो मैं निफ्टी फिफ्टी के ऑप्शन पर क्लिक करूंगा, चार्ट को सिलेक्ट करूंगा। अब यहां पर एक ऑप्शन दिखाई देगा फुल स्क्रीन का, आपको इस पर क्लिक करना है। फुल स्क्रीन के ऑप्शन पर जैसे ही क्लिक करोगे तो आपका यहां निफ्टी फिफ्टी का जो है पूरा फुल स्क्रीन ओपन हो जाएगा। अब उसके बाद में यदि आप इसको हाफ स्क्रीन पे करना चाहते हो तो यहां पर क्लिक करके हाफ स्क्रीन पर कर सकते हो। अगर सेम उसी तरीके से आप यहां पर देखो टाटा मोटर्स को आप फुल स्क्रीन पर ओपन करना चाहते हो तो आपको यहां इस चार्ट के ऑप्शन पर क्लिक करना पड़ेगा। यहां देखिए टाटा मोटर्स हो रहा है, तो अब मुझे यहां इस फुल स्क्रीन के ऑप्शन पर क्लिक करना है। फुल स्क्रीन के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद में यहां पर देखोगे हमारा जो है चार्ट कुछ इस टाइम में फुल स्क्रीन में ओपन हो गया है। तो मैं आपको समझा दूं, आप बहुत ही ज्यादा इजीली तरीके से कुछ इस टाइप में zerodha me multiple chart use कर सकते हो।